हांची स्वागत है थोड़ा थोड़े अपने चैनल लाइटर्स ओफ मैथ विच आज अपा की करांगे टू डैमेंशनल त्री डैमेंशनल जुमेटरी दे कुछ थोनुपता ही होवेगा के मास्टर केडर दे पिशले सालां दे ग्वेशन एक्जांस दे विच टू डैमेंशनल त्री डैमेंशनल दे लागपाग अठारा तो वी अठारा तो वी क्वेशन्स आए होए ने ता आपा होन इन्ना नूहीं कवर करांगे थोनुपता टू डी ते थी इंटर्लिंक्ट दे मिंस इन्ना दे सिमिलर जे फॉर्मूलास बन जांदे ने इस करके मैं इन्ना नू इक ट्थें ही कवर करांगे एक वीडियो इच नहीं होँगे इस देले मैं दो तेन वीडियो सुण निया बनन गया ता मैं आज दी वीडियो दे विच थोनू कुछ MCQ करवान जा रही है हां जी देख देया पहला MCQ पहला क्वेश्चन दी रेशो इन विच दी लाइन ज्वाइनिंग पॉइंट्स देस एंड इस डिवाइड़ बाइड बाइड प्लेन इस की ओएगा आ रेशो दसनिंग है देखो बच्चे क्वेश्चन की है उन्ना ने कहा कि ए टू पॉइंट्स नू जॉइन कर दी लाइन मींस लाइन सेग्मेंट होएगा एक ए भी ठीक है जी ओस लाइन सेग्मेंट नू ए वाइजड प्लेन किन्नी रेशो दे एक्वेशन फाइंड करोंगी ठीक है फिर तुसी कोई सेक्शन फॉर्मूला लगा के तुसी उस दी रेशो फाइंड करोंगी बटो आईने लंबा प्रोसीजर करन दी ज़रूरत नी थोड़े कोवल एक सेकिंड दे विच सॉल्व करन ली एक प्रिक है देखो तुसी की कारन बच्ची पहलना तो थोड़े कोड़े जो yz-plane दित्ता होया इस दी एक्वेशन लिखो जे yz-plane दित्ता होया इधा मतलब इस दी स्टैंडर्ड एक्वेशन की होएगी x equals to 0 छीक है जी बाकी दिन्या एक्वेशन से ओभी लिख लेने आपा पहलना जे मालो xz-plane होंद है xz- Plain होंद है ठीक है देन इस दी स्टैंडर्ड एक्वेशन की होएगी आपने को ले y65 जे अपने को ले yz-plane dhe लिख लिया अपने को रहागी yz-case dy xy-plane xy experts होंद है दैन इस दिस स्टैंडर्ड equation क्यो होएगी z equals to 0 clear होण आपने कोल है कि यह yz plane है इधा मतलब standard equation लिख ली x equals to 0 ना होन की करना तोसी पहला जो point आपने कोल ठीक है इस point दा जो x coordinate है clear ओस नो put करना x देविच मींस put कर लिया मैं 2 clear upon की करना दूसरे point दा जो x coordinate है ओस नो put करना 3 clear ओस तो बार लगा दो तोसी minus ता थोड़े कोल रेशो किया जोगी minus 2 ratio 3 देख्या किना easy see एक second देविच solve हो गया हाँ जी हून देख्यो जे एथी अपने कोल की है yz plane दी जाए मानलो कोई थोड़े कोल किस line equation देख्यों दी चीक्या जी जा किस plane equation sorry एथे plane plane equation दी मानला है मेरे कोल equation दी 2x plus 3y plus z equals to 1 मानला है यह equation दित्ती हूं ठीक है फिर तुसी की करना है औह भी देख्याने भचे question यह बढ़ सकते ता तुसी j मानलो आ equation दित्ती है ता सब़ पहला इसनों तुसी adjust करना कि में 2x plus 3y plus z जो यह 1 आना इसनों दूसरी साट दे लगके जाना मींस इसनों इस फॉर्म दे विछ लिख लेना, clear, then की करना होएगा, तो see, again, जो फर्स्ट पॉइंट आना, फर्स्ट पॉइंट दे सारे पॉइंट्स दे विछ पुट कर दो, पहला 2 पुट कीता, ठीक है, 4 आ गया, 4 प्लस फिर y दे जागा, ते की पुट कीता, 4, 4, 3s are 12, z दे जागा, ते पुट कीता, 5, minus 1, upon, की आजेगा, फिर 3 पुट कीता, ठीक है, 3, 2 are 6, 5 पुट कीता, 3, 5s are 15, minus 4 कीता, z दे जागा, ते minus 4, minus 1, clear, यह आएगा, ता इसनों solve कर लेने है, 5, 4, 9, 9, plus 12 कीता, 21, minus of 1 कीता, 20, upon, 15, cancel हो जेगा, 10 राजेगा, 10 plus 6, 16, ठीक है जी, इसनों cancel कर लेने है, आपा, 10 by, 8, फिर 4, 5 by 4, means 5 by 4, उसतों बाद, minus लगाना, ना पुलना, clear, ता थोड़ी रेशो है जेगी, minus 5 is to, 4, clear, हाँजी, होना आपा चाल देया, next question ते, the lines, x cos alpha plus y sin alpha, equals to p1, and x cos beta plus y sin beta, equals to p2, will be perpendicular, if, options इना दे, विच्छों की होएगा, उन्हानने क्या के, यह दोन्नों lines, perpendicular कदो होने, हाँजी, बच्ची, आपन्नों पता है के, दो lines perpendicular कदो होने, जदो उन्हानना, this slope, the product की होने, equals to minus 1, means, m1 dot m2 equals to minus 1 होने, now, आपा पहले equation, this slope, find करगे, this slope, slope, जदो, अपने कोले, देखो, बच्ची, इस form दे, विच्छ लिखियो, अविता, slope, फटा, फट लिखन दा, तरीका, क्यों दे, पहले, x दो coefficient देखो, m1 slope दिख रही है, first line, x दो coefficient की है, cos alpha, upon y दो coefficient की है, sin alpha, ठीक है, इस दो negative करतो बास, then, m2 slope, secondly, हाँजी, इस दे, विच्छ, x दो coefficient की है, cos beta, y दो coefficient की है, sin beta, उस दो बार, negative लगादो, दोन्न दी slope, मिलगी, हाँजी, होन, आपने कोल, एस विच्छ, पुट कर दे, minus cos alpha, upon sin alpha, into minus cos beta, upon sin beta, equals to minus of 1, हाँजी, इक minus, दा, चला जाएग, एक रहा जेगा, minus, आपने कोल, ए, आगे, आपने कोल, minus cos alpha, cos beta, upon sin alpha, sin beta, equals to 1, this implies की होजेग, आपने कोल, minus cos alpha, cos beta, plus sin alpha, sin beta, equals to, sorry, equals to sin beta, clear, this implies sin alpha, cos beta, sin alpha, sin beta, sin beta, plus cos alpha, cos beta, equals to 0, this implies, ए, फॉर्मूला केसदा बनजेग, cos alpha, minus beta, equals to 0, हाँजी, cos 0 कदो होएग, means, alpha beta, minus beta, equals to pi by 2, clear, the option आपने कोल, B, correct, आएगी, इसने बिच, हाँजी, next question आपना, the line x upon a, minus y upon b, equals to 1, cuts the x-axis at P, हाँजी, प्यला तापा, यह लाइज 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 इस दा मतलब की हुन दए, की लाइन होंद या ही अपने को ले एक लाइज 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 लो कट कर दिया, आ ओरीजेदर पॉइंट, एज डिस्टेंस किन्ना होएगा, A, ते क्या deze क्याड़ पॉइंट, दो यह दिस्टन्स किन्न होएगा बी मिन्स केड़े y-axis नो केड़े पॉइंट ते कट करेगी जीरो बी ते क्लिया हां जी होन एथे आपने को लेकिया नेगटीव है इसना मतलब एथे प्लस है बी ना माइनस है इसना मतलब की होएगा आपने को ए लाइन के मेंदी होएगी ए नीचे काट कर देगी मिन्स है 0-b and a 0 एस पॉइंट ते है काट कर दी होएगी कलिया हां जी होने ही की क्या है काट x-axis at p means a point at p कलिया the equation of the line through p ओ लाइन दी equation find करनी जो p point विचो पास कर दिया and perpendicular to the given line तो किया है गिया पेंडिकुलर है के लिए means आप एस लाइन दी equation find करनी है हां जी होनुमना ने देखो क्या है कि जो लाइन आप फाइंड करनी है ओ ए जिरू a put कीता a equals to a plus b satisfy नहीं का रहा है एक्स दी जगात a put कीता a square by दी जगात 0 a square equals to a square कर रहा है next देख देख दिया एक्स दी जगात a b plus 0 equals to b square नहीं का रहा है इदा मतलब c option आपने कोले correct होएगी हां जी next question है if the line y equals to 2x plus c is a tangent to the circle x square plus y square equals to 5 then a value of c is की होएगी इनना विच्छो देख आपने कोले एक circle दिता है ठीक है जी उन्हाने किया कि एक line है जी उस तो tangent है then c the value find करो आपने कोले line equation की दिती हो यह y minus 2x minus c equals to 0 line equation आपने कोले एह given है circle की हैगा आपने कोले x square plus y square equals to 5 जे circle यह एती दा मतलब center की हैगा 00 standard form of equation circle दी radius की हैगा आपने कोले unto top 5 दी square means unto top 5 चीक है जी हां जी होने की में करना जे आपने कोले radius equals to a perpendicular distance दे होएगा p perpendicular distance चीक है जी देन की होजेगा आपने कोल रेडियस equals to perpendicular distance कर देने या देन आपने कोले c value मिल जेगी पहला radius आपनों पता अंडरूट 5 है हां जी होने perpendicular distance p किमें find होएगा किसे point तो किसे line तक perpendicular distance find किमें कर देया ओस point जो given point होंदा ओस लाइन दे विछ put कर दो पहला था put कीता उपर modulus upon की आजेगा अपने को जो ए लाइन दे coefficient सुन देने means ठीक है x y दे coefficient सुन देने उनना दा square दा अंडरूट क्लिया ता ए आजेगा अपने को ले c अपन अंडरूट आफ 5 equals to ए बराबबर रखना radius ने अंडरूट आफ 5 इना मतलब c आजेगा अपने को ले 5 ठीक है जी c option correct the foot of perpendicular from alpha beta gamma on y axis is की होएगा हाँ जी foot of perpendicular देखो अपने को ले x y z means अपने को ले 3D दे विछ दितो होया क्लिया ओ केंदे ने कोई प्रपेंडिक लो रहा है alpha beta gamma point तो ड्रा कीता अपने को ले y axis दा अपने point जो y axis ते कट करदा ना ये point अपने find करने ठीक है जी हाँ जी होन बच्चे देखो जे y axis ते कट करदा है क्लिया then की होएगा अपने कोले अपए point करना हो y axis नो satisfy करदा होएगा point पक्की गाल ये y axis दे अपने कोले direction ratios के में दे हुन जा direction cosign scale के में दे हुन देने 010 means x coordinate 0 होएगा तो y coordinate 0 होएगा ठीक है means यह थे आपने कोले कुछ non zero आएगा y दी जगा ते ताहँन देखलो options दे विच केड़े चेह गल सही बैठ दी पी या? D दे विचेह गल सही बैठ दी ता आपने कोले answer आएगा D हाँजी इस straight line x-3 upon 3 equals to y minus 2 upon 1 equals to z minus 1 upon 0 पहले तापा इस line दे equation नों समझ दे यह equation दी जो आपा general forms लिखे है x minus of x1 upon a equals to y minus y1 upon b equals to z minus z1 upon c हुँदिया ठीक है जी? हाँजी इदा मतलब के हुँदिया कि ओ line केड़े points दे विच्चो पास कर दी? x1, y1 ते z1 दे विच्चो पास कर दी है ते a, b, c की हुँदिया नहीं युच दे direction ratios केलो जा direction cos केलो, दोनों cases दे विच्च आपने कोले एही equation बन दिया क्लिया हाँज होन एथे की क्या है यादी, straight line this is की होएगी parallel to x-axis होएगी, parallel to y-axis होएगी, parallel to z-axis होएगी, parallel to z-axis होएगी जा perpendicular to z-axis होएगी, की होएगी? देखो, पहले, जे माल लो parallel to x-axis होएगी, ता उस दे direction को size की में दे होणगी? एमें दे होणगी, छीक है जी? मिस 1 दी जगा ते कुछ non-0 होएगा, y ते z दी जगा ते 0-0 होएगा parallel to y-axis वाले की में दे होणगी? अपने कोले 0, b0 टाइप दे होणगी parallel to z-axis वाले के लिए जीरो-जीरो-सी टाइप दे होणगी, क्लिए होण अपने कोले जो एल लाइन दी equation दित्ती होई है, क्लिए, एस देखिए ने direction, cosine ने, j direction, cosine एहे ने पहले 2-0-0 ने, last की हैगा, एक जीरो है, तो इनना तिनना दे विचो था, किते भी match नहीं कर दा, इधा मतलब now parallel to x-axis है, ना parallel to y-axis हाते, ना parallel to z-axis है, clear, वो किसे दे भी parallel नहीं है, तो इधा मतलब c-type होँगे, clear, तो, z भी एस दो perpendicular plane होएगा, कोई भी perpendicular plane होएगा, इस दा, ओखेडा plane होएगा, आपने कोले x-y-plane होएगा, ति जे x-y-plane होएगा, ता, उस दे x-coordinate, y-coordinate 0 होणे तो, z-coordinate उस दा 0 होणे, एथे non-0 होणे, क्लिया ता होने इथे देखो आपने कोल जो डारेक्शन को साइन्स ने 3 1 ए नॉन जीरो ने ते ए जीरो ने इधा मतलब एक ये स्ट्रेट लाइन दी जड़ी एक्वेशिन आ उपर पेंडिकलर टू Z एक्सिस होवे की क्लिया नाउ next if a line in space makes angles alpha beta and gamma with the coordinate axis then अपने कोल एक relation दिता है cost to alpha cost to beta cost to gamma ये सारा equals to की होएगा क्लिया देख दे हां जी उन्ना ने अपने कोल दिता है देखो केंदेने के alpha beta gamma एंगल बनों देनी मालों ये अपने कोले Z axis है ये y है ठीक है जी आपने कोल कोई line है y देनाल Z देनाल X axis देनाल alpha बनांद है ठीक है जी y देनाल किना बनांद है beta Z axis देनाल gamma इदा मतलब की है आपने कोले दित्ता की हो या direction cos थो नुप पता होना चाहिए direction cos की हुंदेने direction cos O हुंदेने जोदो अपने कोई वी line X axis देनाल alpha बनांद है y axis देनाल beta बनांद है z axis देनाल gamma बनांद है तो direction cos की हुंदेने cos alpha cos beta cos gamma ठीक है जी तो एक केस दी प्रॉपर्टी भी इन दिया cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma equals to की हुंदे 1 हुंदे क्लिया हाँ जी हुंद देख दें जो आपप प्रूव करने cos 2 alpha आपने एक formula भी पता है cos 2 alpha ले की हुंदे cos square alpha equals to 1 plus cos 2 alpha 1 plus cos 2 alpha by 2 हुंदे इधा मतलब आपने कोई cos 2 alpha दी value की मिल जेगी 2 cos square alpha minus of 1 क्लिया एथे पुट करो cos 2 alpha दी जगा दे पुट कर दो 2 cos square alpha minus 1 cos 2 beta दी plus 2 cos square beta minus 1 plus 2 cos square gamma minus 1 ठीक है जी plus sin square alpha plus sin square beta plus sin square gamma हाँ जी हुँद देख दें की बंद है देखो आपने कोई एथे 2 cos ने 2 cos square alpha 1 cos square alpha ते 1 sin square alpha मिलके बना देंगे 1 plus similarly cos square gamma minus 1 plus 1 minus 1 plus 1 एक एंसल होगे cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma a equals to 1 आपा प्रोपटी कार चुके इदा मतलब बांसर आएगा आपने कोणे c option हाँ जी होप सो स्टूडेंट्स थोननों इस सारे क्वेश्चन समझ आगे होंगे जे किसे वी स्टूडेंट्स ने कोई डाउट है तो प्लीज मेंनों कमेंट सेक्षन दे विछ लिखके दसे ते इस तो ऑनवल गे वीडियोस देखन दे लिए प्लीज चैनल नों सब्सक्राइब करो ते ना लिए दिते होए बेल आइकन नों भी प्रेस करो ता जो थोननों सारे वीडियोस देंगे नोटिफिकेशन सब तो पहला मिल सकन थेंक यू